नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आजकल देखा जाएगा तो हार्ट अटैक खतरनाक रूप से नॉर्मल होता जा रहा है और आमतौर पर ये कुछ क्रूशियल मोमेंट्स के बारे में होता है जो मानव जीवन को बचा या छीन सकते हैं। रीसेंटली चंडीगढ़ के हेल्थ सेक्रेटरी यशपाल गर्ग को भी इसी तरह की स्थिति का सामना करना पड़ा, जब चंडीगढ़ हाउसिंग बोर्ड के ऑफिस में एक ऑफिशियल सस्पेक्टेड हार्ट अटैक की वजह से गिर गया। IAS Officer ने तुरंत उस व्यक्ति को CPR या फिर कार्डियो पल्मोनरी रेससिटेशन देना शुरू किया, जिससे उनकी जान बची। तो इस तरह के वीडियोस काफ़ी मोटिवेटिंग है, स्ट्रेस रिलीजिंग है और इंफॉर्मेटिव भी है। आज इस वीडियो में हम CPR के बारे में, that is cardio pulmonary resuscitation के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। ये कब देना चाहिए, कैसे देना चाहिए, ये सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। वैसे देखा जाएगा तो ये कार्डियो पल्मोनरी रेससिटेशन का जो प्रोसीजर है हम सबको सीखना चाहिए। कब एक जान बचाने का मौका आएगा किसी को पता नहीं है। अगर आप एक जान बचाओगे उसे महत्वपूर्ण एक काम दुनिया में नहीं है। आजकल ऐसे कई सारे वीडियो आ रहे हैं जहां CPR के समय पर उपयोग के कारण कीमती जान बचाई गई, जो CPR का इंपॉर्टेंस को हाईलाइट करते हैं। CPR को सीखने के लिए किसी को एक मेडिकल प्रैक्टिशनर होने की जरूरत नहीं। और ऐसे समय पर जब हमारी लाइफस्टाइल काफ़ी खतरनाक है, हार्ट अटैक्स आने का चांसेस ज़्यादा है, तो सही CPR प्रदान करने का ज्ञान काम आ सकता है। तो क्या है CPR, कब आपको CPR यूज करना चाहिए? जैसे मैंने आपको पहले बताया, CPR का फुल फॉर्म है कार्डियो पल्मोनरी रेससिटेशन। ये बेसिकली एक इमरजेंसी प्रोसीजर है जिसे जान बचा सकते हैं अगर एक पर्सन का ब्रीथिंग स्टॉप हो जाता है या फिर हार्ट काम करना बंद करता है। देखिए दोस्तों, आप सबको पता है जब एक पर्सन का हार्ट काम करना बंद करता है या फिर हार्ट बीट करना बंद करता है, उसे कार्डियक अरेस्ट बोलते हैं। कार्डियक अरेस्ट के टाइम पर हार्ट ब्लड को पंप नहीं कर पाएंगे rest of the body parts तक, इंक्लूडिंग ब्रेन एंड लंग्स तक। तो कार्डियक अरेस्ट होने के बाद अगर सही ट्रीटमेंट नहीं दिया जाएगा, मिनट्स के अंदर डेथ होने का चांसेस है। तो CPR में होता क्या है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं, चेस्ट कंप्रेशंस यूज करते हैं CPR में।
बेसिकली हार्ट जो काम अपने आप करता है ना, उसे आप आर्टिफिशियली करवाते हैं चेस्ट कंप्रेशन देने से। तो ये कंप्रेशन से ब्लड फ्लो फिर से शुरू हो जाता है। अब ये चेस्ट कंप्रेशन कितनी बार देना है, क्या फ्रीक्वेंसी में देना है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। अब आपको समझना है cardiac arrest is not the same as heart attack. Cardiac arrest और हार्ट अटैक में अंतर है। कार्डियक अरेस्ट कब होता है? जब हार्ट ब्लड पंप करना बंद करता है। बट हार्ट अटैक कब होता है? When blood flow to the heart is blocked. देखिए आपको पता होगा हार्ट से ब्लड पंप भी होता है और हार्ट तक ब्लड पहुंचते भी है अलग-अलग ब्लड वेसल्स के थ्रू। बेसिकली हार्ट तक ब्लड को पहुंचाने वाला एक आर्टरी है जिसे कोरोनरी आर्टरी बोलते हैं, आपने बेसिक बायोलॉजी में पढ़ा होगा। जब कोरोनरी आर्टरी में कुछ ब्लॉक आ जाता है ना दोस्तों, तो हार्ट तक ब्लड पहुंच नहीं पाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये कोरोनरी आर्टरी है, उसके अंदर कुछ ना कुछ ब्लॉक आने से ब्लड फ्लो जो है ये ब्लॉक हो जाएगा ना। बेसिकली ये जो ब्लॉक होता है फैट्स की वजह से, कोलेस्ट्रॉल की वजह से, इसलिए डॉक्टर्स बोलते हैं बीच-बीच में आपको फैट एंड कोलेस्ट्रॉल चेक करना चाहिए और फैट एंड कोलेस्ट्रॉल को एक लेवल में मेंटेन करना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, कोरोनरी आर्टरी के अंदर ब्लॉक होने का चांसेस है, जिस वजह से ब्लड हार्ट तक नहीं पहुंचेंगे। तो ऐसे सिचुएशंस में होता है दोस्तों heart attack, and a person having a heart attack is still talking and breathing. मेरा मतलब है अगर एक पर्सन को हार्ट अटैक आता है, अगर वो बात कर पा रहा है या फिर ब्रीथ कर पा रहा है, तो उसे CPR देने की जरूरत नहीं है, जितना जल्दी हो सके उन्हें हॉस्पिटल पहुंचाना है। बट हार्ट अटैक होने से कार्डियक अरेस्ट में बदलने का चांसेस ज्यादा है, ये ध्यान दीजिएगा। अब हम समझेंगे CPR देने का प्रोसीजर क्या है, स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर किसी को कार्डियक अरेस्ट होता है आपके सामने, सबसे पहले आपको एम्बुलेंस को कॉल करना है। जब तक एम्बुलेंस नहीं आता तब तक आपको CPR देना है, ठीक है। तो सबसे पहले उस पर्सन को लटाना है कुछ इस तरह, ठीक है। Lay the person on their back and open their airways. उनका एयरवेज जो है बेसिकली नाक, मुंह सब आपको ओपन करना है। अगर मुंह के अंदर कुछ फूड मटेरियल्स वगैरह है या फिर कुछ भी है उसे आपको निकालना है। बेसिकली एयर फ्लो होना चाहिए, ठीक है। नाउ आपको चेक करना है वो पर्सन ब्रीथ कर रहा है या नहीं। इसके बाद आपको CPR शुरू करना है। नाउ जैसे मैंने आपको पहले बोला, CPR में चेस्ट कंप्रेशंस होते हैं। चेस्ट कंप्रेशंस देने का भी एक प्रोसीजर है। आपको अपने दोनों हाथ को कुछ इस तरह पकड़ना है, इसके बाद दबाना है, बेसिकली कंप्रेशंस देना है। कहां पे? लेफ्ट निप्पल का नीचे, एग्जैक्टली जहां पे हार्ट का लोकेशन आएगा ना, उधर ही आपको चेस्ट कंप्रेशंस देना है। अब देखिए सारे एज ग्रुप के लिए दोनों हाथ यूज करने की जरूरत नहीं है। अगर बच्चा है तो आपको एक ही हाथ यूज करना है, अगर इन्फेंट है तो केवल दो उंगली यूज करना है। और कितना आपको प्रेस डाउन करना है दोस्तों, अगर अडल्ट है या चाइल्ड है तो दो इंचेस तक आपको प्रेस डाउन करना पड़ेगा, ठीक है। अगर इन्फेंट है तो केवल 1.5 इंचेस।
और कितना चेस्ट कंप्रेशंस देना है, 30 चेस्ट कंप्रेशंस आपको देना है at a rate of 100 पर मिनट। मतलब देखिए 30 चेस्ट कंप्रेशंस ऐसे फ्रीक्वेंसी में देना है कि एक मिनट में लगभग 100 चेस्ट कंप्रेशंस कंप्लीट होना चाहिए। अब आपको ध्यान रखना है हर एक 30 चेस्ट कंप्रेशंस के बाद दो रेस्क्यू ब्रीथ्स प्रोवाइड करना है। अब ये रेस्क्यू ब्रीथ्स प्रोवाइड करने का भी एक प्रोसीजर है। मैंने आपको बोला था सबसे पहले पर्सन का एयरवेज को क्लियर करना है। एयरवेज को क्यों क्लियर करते हैं? क्योंकि कंटिन्यूस एयर फ्लो होना चाहिए। तो रेस्क्यू ब्रीथ कैसे देना है? सबसे पहले उस पर्सन का चिन को स्लाइटली लिफ्ट अप करना है, कुछ इस तरह, ठीक है। इसके बाद नोज को पिंच करना है, बेसिकली नाक बंद करना है और दो रेस्क्यू ब्रीथ प्रोवाइड करना है। और आपको देखना है कि चेस्ट राइज हो रहा है या नहीं। बेसिकली आप जो ब्रीथ दे रहे हैं वो चेस्ट तक पहुंच रहा है या नहीं। अगर पहुंच रहा है तो चेस्ट जो है वो राइज होगा। इसके बाद फिर से आपको चेस्ट कंप्रेशन शुरू करना है और ये प्रोसीजर तब तक रिपीट करना है जब तक एम्बुलेंस नहीं। तो I hope आपको पूरा प्रोसीजर समझ में आ गया। देखिए दोस्तों, मैंने आपको केवल थियोरेटिकल पार्ट बताया, आपको ये प्रैक्टिस भी करना है। आजकल देखा जाएगा तो स्कूल्स में, कॉलेजेस में, ऑफिसेस में CPR का प्रैक्टिस भी रहता है। रिपोर्ट्स के हिसाब से आजकल अगर 10 लोगों को कार्डियक अरेस्ट हो रहा है, उसमें से 9 लोगों का डेथ हॉस्पिटल के बाहर होता है। अगर आप CPR टाइम पर दोगे तो ये रेट को इंप्रूव कर सकता है। And if it is performed in the first few minutes of cardiac arrest, CPR can double or triple a person's chance of survival. तो देखिए, कार्डियक अरेस्ट होने का 2 या 3 मिनट के अंदर अगर आप CPR देना शुरू करेंगे ना, तो उस पर्सन का बचने का चांसेस डबल या ट्रिपल है। तो दोस्तों दैट्स इट. आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा आपको CPR प्रैक्टिस करना चाहिए डेली बेसिस पर, क्योंकि कब आपको एक जान बचाने का मौका मिलेगा ये किसी को पता नहीं है। और जान बचाने से ज़्यादा पुण्य काम इस दुनिया में होता है क्या? नहीं होता है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.